हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है, जो स्टूडेंट्स neet UG NEET PG का एग्ज़ाम देते हैं उन सभी के लिए। तो गाइज, NMC ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है न्यू एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर। काफ़ी लंबे टाइम से ये प्रोसेस चल रहा था कि एग्ज़ाम पैटर्न को चेंज किया जाए नहीं किया जाए, तो उसको लेकर स्टूडेंट्स के और जो पब्लिक के कमेंट्स और उनकी राय मांगी गई थी। तो फाइनली उनके कमेंट सबमिट होने के बाद, पूरा एनालिसिस के बाद जो पैटर्न है वो चेंज कर दिया गया है। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। NMC ने एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया है और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में बताया है और उसमें क्या-क्या चेंजेज हुए हैं, ये फुल इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको अप टू डेट इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो गाइज़, आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको नीट यूजी से और नीट पीजी से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे वो एग्ज़ाम से रिलेटेड हो, result, cut off, counselling, official notice से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो गाइज़ देखिए, जो भी स्टूडेंट मेडिकल कोर्सेज में एडमिशन लेते हैं, चाहे वो नीट यूजी के थ्रू हो चाहे नीट पीजी के थ्रू हो, दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट है ये ऑफिशियल नोटिस। तो देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं जो NMC ने जारी किया है वो क्या जारी किया है। तो गाइस, सबसे पहले ये है एक पब्लिक नोटिस जिसमें क्या लिखा है भाई, कमेंट्स देखे गए हैं स्टेक होल्डर्स के on the proposed draft regulation relating to the national exit test as prescribed in the national medical commission act 2019 regarding. ठीक है, तो जो भी मेडिकल ग्रेजुएट्स जो होंगे, एक्ट, इस एक्ट के अंदर आते हैं। एक draft regulation in this regard is being shared for public comments. ठीक है, तो पब्लिक कमेंट्स के लिए शेयर किया गया था। आ, तो सभी को रिक्वेस्ट किया जाता है, आ, जो नीचे ड्राफ्ट दिया गया है, तो ये ईमेल आईडी दी गई है in M S Word document format और machine readable P D F format within thirty days of publication of this notice with a subject tagline comments on draft regulation regarding national exit test. ठीक है, इसके बारे में जो है ड्राफ्ट कमेंट्स डालने हैं। ये इशू अप्रूव किया गया है NMC के चेयरमैन के थ्रू। अब देखिए गाइस क्या दिया गया है, ये गैजेटेड ऑफिसर से है चैप्टर वन के अंदर, इसके अंदर पूरा यहाँ पर दिया गया है, आप देख सकते हैं। चैप्टर वन में शॉर्ट टाइटल एंड कमेंसमेंट दिए गए हैं, यहाँ पर डेफिनेशंस दी गई है। ठीक है, जो मेन पार्ट है ऑब्जेक्टिव जनरली आपको खुद से देख लेने हैं, जो मेन पार्ट है वो मैं आपको बता देती हूँ। चैप्टर टू में आप देख सकते हैं जनरल फीचर दिए हैं नेशनल एग्जिट टेस्ट जो कंडक्ट करवाने की बात हो रही है, ठीक है, उनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है स्टेप वन, एक है स्टेप टू। स्टेप वन के अंदर क्या होगा, थ्योरेटिकल एग्जाम होगा, ठीक है, और जो क्वेश्चंस होंगे वो वन और more than one type of the multiple choice questions रहेंगे उसके अंदर। आफ्टर दैट थर्ड में दिया है इसमें जो भी एग्जामिनेशन होगा shall be delivered by a computer based online mode, online mode में रहेगा, ऑफलाइन मोड में ये एग्जाम नहीं होगा। आफ्टर दैट नेक्स्ट पॉइंट में बोला है centralised common all India examination to be conducted by an authority. जो एग्जाम होगा वो उसमें सिक्स पेपर्स जो है, सिक्स पेपर सब्जेक्ट्स जो है वो कवर किए जाएंगे थर्ड mbbs और फाइनल mbbs के पार्ट वन एंड पार्ट टू के अंदर, जिसके अंदर क्या होगा, मेडिसिन एंड अलाइड डिसिप्लिन होगा, surgery and allied discipline, obstetrics and gynaecology, paediatric, ortho, ophtho, applied aspect of all subjects covered, uh, mbbs one, uh, first year and second year, applied aspect of all subjects covered under third mbbs और final mbbs part 1। तो जितने भी स्टूडेंट्स होंगे जो थर्ड ईयर या फाइनल ईयर के अंदर चल रहे हैं, ठीक है, आ, जो एलिजिबल है आप या ये एग्ज़ाम देने के लिए, वो अपने कमेंट्स डाल सकते हैं। There shall be regular next step one examination held once a year, साल में एक बार ये कंडक्ट करवाया जाएगा। और जो सप्लीमेंट्री होगी, सप्लीमेंट्री एग्जामिनेशन, वो भी साल में एक बार ही कंडक्ट करवाया जाएगा। जैसे मान लिया जाए किसी को बैक लग जाती है पेपर के अंदर, ठीक है, या जो फेल हो जाता है किसी पर्टिकुलर पेपर के अंदर, तो सप्लीमेंट्री एग्जाम होगा जो कि साल में एक बार ही उसी साल कंडक्ट करवा लिया जाएगा। और जो स्टूडेंट्स पास नहीं होंगे both the next step one regular and supplementary exam के अंदर, ठीक है, वो a particular year shall be able to appear for the next step one regulation examination on, uh, only in the following year, ठीक है। आफ्टर दैट इसमें दिया है कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स पर, आप नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स कर सकते हैं, लेकिन जो आपकी mbbs कोर्स की ज्वाइनिंग रहेगी विद इन टेन ईयर्स में आपको दोनों स्टेप के एग्जामिनेशन क्लियर करने पड़ेंगे। ये एक, अ, जो है फंडा इसके अंदर दिया गया है कि आपको इन टेन ईयर्स के अंदर ही कंप्लीट करना है, आफ्टर दैट, अ, आप नहीं कर पाएंगे, you will not able the exam. Okay, आगे ही दिया है there is not restriction to the number of attempts, कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है स्टेप वन रेगुलर एग्जामिनेशन का, आप अपने स्कोर को इम्प्रूव भी कर सकते हैं, साल में एक बार ये होगा, compulsion of the next step two. Okay, after दिया है the next step one shall replace the conventional, uh, university institution theory examination of third mbbs और फाइनल ईयर पार्ट टू। तो जो आपके, थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर का जो होगा पार्ट वो ज़्यादा इसके अंदर इन्वॉल्व रहेगा। स्टेप टू जो रहेगा, जो सेकंड पार्ट इसका लिया गया है, उसमें आपके प्रैक्टिकल, क्लिनिकल और वाइवा जो होगा आ, वो और सेवन क्लिनिकल सब्जेक्ट्स रहेंगे। कौन कौन से रहेंगे नीचे दिया गया है, ये आपके इन्वॉल्व किए जाएंगे स्टेप टू के अंदर। उसके बाद जो स्कोर रहेगा वो किस तरीके से आपका देखा जाएगा। टोटल गाइज ये नाइन पेजेस है, आपको देख लेना है। स्कोर जो होंगे आपके, the marks in next step one shall be calculated as whole number which shall serve as the raw score with the appropriate decimal, ठीक है। ओके, मिनिमम स्कोर जो रहेगा पासिंग का फिफ्टी परसेंट रहेगा, फिफ्टी आउट ऑफ हंड्रेड आपका होना चाहिए। कैलकुलेशन जो होगा next step one score of determination merit of the purpose of admission to post graduate course in broad specialities. तो गाइज ये पूरा आपको पढ़ लेना है। टोटल नाइन पेजेस है, जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम देना चाह रहे हैं, ठीक है। जनरल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा नेक्स्ट स्टेप वन का, distribution of item and knowledge level of question क्या होना चाहिए, ठीक है। ये यहाँ पर दिया गया है, ये आप देख सकते हैं कि इसमें कितने परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो लेवल रहेगा एग्जामिनेशन का वो किस टाइप का रहेगा और पेपर और डिस्ट्रीब्यूशन जो रहेंगे सब्जेक्ट्स के वो किस तरीके से रहेंगे, पूरा यहाँ पर दिया गया है, कितने घंटे का क्या एग्जाम रहेगा। टोटल गाइज ये नाइन पेजेज है, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। टाइम शेड्यूल भी दिया गया है, कब कब जो एग्ज़ाम का कमेंसमेंट होगा, कब आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये पूरा शेड्यूल यहाँ पर जारी किया गया है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।